तो चलिए दोस्तों, आज जो हम लोग क्लास करने वाले हैं वो क्लास हम लोग हिंदी क्लास करने वाले हैं, जिसमें हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट Vvi objective question का हम लोग आंसर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, बालकृष्ण भट्ट ने कब प्रयाग के मिशन में स्कूल से एंट्रेंस की परीक्षा दी थी? तो कब दी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1867 को दी थी। कब दी थी? 1867 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का, एक रोगी एक वैद्य है, ये क्या है ये बताना है। तो ये एक नाटक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नाटक हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, निम्न में से कौन सी रचना श्रीनिवास दास की है? इसमें बताना है कि कौन सी रचना जो है श्रीनिवास दास की है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो स्वयंगीता स्वयंवर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, गुलेरी जी कब संस्कृत विभाग के अध्यक्ष बने? तो कब बने ये बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो 1916 में बने थे। कब बने थे? तो 1916 में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग का वो है, नया खून पत्रिका का संपादन कब किया गया था? तो कब किया गया था इसका राइट आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो 1956 में हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 1956 इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हम लोग का यहाँ पे, थोड़ा सा बड़ा है स्क्रीन पे, थोड़ा देख लेते हैं आप लोग। विनोद कुमार शुक्ल को साहित्य अकादमी, अकादमी हो गया यहाँ पे, पुरस्कार कब दिया गया था? तो कब दिया गया था इसका राइट आंसर हो जाएगा तो वो 1999 को मिला था, ठीक है, उनको पुरस्कार। इसका राइट आंसर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग का, गगन सवारी किनकी कृति है? तो किनकी कृति हो जाएगी? तो ये जो कृति हो जाएगी वो माथुर जी की थी। किसकी थी? माथुर जी की। इसका राइट आंसर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग का वो रामधारी सिंह दिनकर किस विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर रहे हैं? तो किस विद्यालय में बताना है मुझे, किस विश्वविद्यालय में जो है वो हिंदी के प्रोफेसर रहे हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो बिहार विश्वविद्यालय इसका राइट आंसर, यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का, महाभारत किस प्रकार का संज्ञा है? तो किस प्रकार का संज्ञा है? तो ये इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो व्यक्तिवाचक संज्ञा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, कुशीनगर में गंडक नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो ये बताना है कि जो कुशीनगर है उसमें गंडक नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नारायण इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का यहाँ पे, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से पुत्री का पर्यायवाची शब्द होगा। तो पुत्री का इसमें पर्यायवाची शब्द बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अंगजा, कन्या, सूत, यानी तीनों हो जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये तीनों जो है पुत्री के पर्यायवाची होते शब्द होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है तो देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग का वो है, दिनकर जी की कितनी वर्ष की अवस्था में पहली कविता पुरस्कार प्रणभंग प्रकाशित हुई थी? तो कितने वर्ष के थे वो ये बताना है। जब उनका ये प्रणभंग पुस्तक जो है प्रकाशित हुआ था तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो 21 वर्ष हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 21 वर्ष, यानी कि मतलब 21 वर्ष हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग का वो अशोक वाजपेयी के माता पिता, माता जी के नाम बताना है, जो माता जी थी उनकी, यानी कि उसकी मम्मी थी, उनका नाम बता तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, उनकी जो माता जी का नाम था वो निर्मला देवी था। क्या था? निर्मला देवी, यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख ले। तो हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, मेरी जेब में से पैसे नहीं है। इसमें जेब का जो लिंग निर्णय करना, जो जेब है ये जेब, इसका हम लोग को लिंग निर्णय करना है, ये कौन सा लिंग है ये बताना है मैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यह पुलिंग है, देखिए पुलिंग है, ठीक है। इसका राइट आंसर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का, दिनकर जी को निम्न में से कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो कौन सा पुरस्कार दिया था गया था? तो उनको पद्म भूषण दिया था। क्या दिया था? पद्म भूषण, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, इतिहास का विशेषण होगा। तो इतिहास का विशेषण क्या हो जाएगा? तो इतिहास का जब भी पूछेगा तो आपको क्या बताना है? तो आपको बताना है ऐतिहासिक बताना है। क्या बताना है? ऐतिहासिक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, अज्ञेय जी ने बीएससी किस कॉलेज से किया था? तो उन्होंने किस कॉलेज से जो है बीएससी किया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो फॉर्मन कॉलेज से किया था। किससे किया था? Forman college. नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, दूध रोटी ठंडी हो गई, इसमें दूध रोटी शब्द कौन सा लिंग निर्णय करना है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो स्त्रीलिंग हो जाएगा, क्योंकि देखिए दूध रोटी ठंडी हो गई, देखिए ठंडी हो गई, अगर हो गया होता तो ये पुल्लिंग होता, लेकिन यहाँ पे हो गई है यानी कि स्त्रीलिंग होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, दुम हिलाने मुहावरे का अर्थ होता है। दुम, कोई जब दुम हिलाता है यानी कि, तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर जो है चापलूसी करना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चापलूसी करना इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, चर्चा करने वाला कहलाता है। तो चर्चा करने वाला क्या कहलाता है? तो चर्चक कहलाता है। क्या कहलाता है? चर्चक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्रांतिकारी आंदोलन में गिरफ्तार हो जाने से आगे पढ़ाई रुक गई, तो किसकी पढ़ाई रुक गई ये बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अज्ञेय जी की पढ़ाई रुक गई थी। किसका? अज्ञेय जी की पढ़ाई रुक गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, भगत जी मतलब भगत सिंह, सॉरी भगत सिंह की पहली गिरफ्तारी कब हुई थी? तो उनकी पहली जो गिरफ्तारी हुई थी कब हुई थी, कौन से आ, कौन से ईयर में हुई थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो 1927 ईस्वी में जो है उनकी पहली गिरफ्तारी हुई थी। जब भी पूछेगा कि पहली गिरफ्तारी कब हुई थी तो आपको क्या बताना है, तो 1927 बताना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का वो देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग का, निम्न में से कौन सी सीताब दियारा गाँव में रहने वाला थे? मतलब जो सीताब दियारा एक गांव है उसमें कौन रहने वाले थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसको जो जब भी पूछेगा सीताब दियारा से तो आपको क्या बता देना है? तो आपको बता देना है जयप्रकाश नारायण बता देना है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का क्रॉथवेट गर्ल्स स्कूल में किनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई थी? तो किनकी हुई थी? तो इसका जब भी पूछेगा तो आपको क्या बताना है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान बताना है। क्या बताना है? इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोग का, जिस पर कृपा की गई हो, तो जिस पर कृपा की गई हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो उसे हम लोग कहेंगे अनुकंपित कहेंगे। क्या कहेंगे? अनुकंपित। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, ऊ का उच्चारण स्थान बताना है। ऊ का उच्चारण स्थान बताना है। जब भी आपको ऊ का उच्चारण स्थान पूछे तो आपको क्या बताना है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ओष्ठ हो जाएगा, यानी कि लिप्स, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, चाय वाय में वाय शब्द क्या है? जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछेगा तो आपको क्या बताना है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो समर्थ समानार्थक शब्द हो जाएगा, ठीक है, सार्थक शब्द हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सार्थक शब्द होगा, ठीक है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, मांझे में यहाँ कहाँ रहती है, यह कौन बोला, यह किसने बोला था? तो ये किसने बोला था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा लहना सिंह ने बोला था। किसने बोला था? लहना सिंह, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो लहना सिंह है उन्होंने एक लड़की से पूछा कि मांझे में यह कहाँ रहती है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अज्ञ, अज्ञ का विलोम शब्द होगा, तो अज्ञ का विलोम क्या हो जाएगा ये बताना है। तो अज्ञ का जो विलोम हो जाएगा वो विज्ञ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विज्ञ, इसका राइट आंसर है। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग का गुरु का विलोम शब्द है, तो गुरु का विलोम शब्द पूछ रहा है इसमें, तो गुरु का जो विलोम शब्द वो शिष्य हो जाएगा, ठीक है, शिष्य होगा, लेकिन यहाँ पे शिष्य दिया नहीं हुआ है, तो इसका राइट आंसर शिष्य होगा, ठीक है। विलोम पूछेगा तो शिष्य बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, कहाँ की बातचीत निराली होती है? तो कहाँ की बातचीत निराली होती है ये बताना है हमें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो माइक मैखाने की जो बातचीत होती है वो निराली होती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का, अज्ञेय जी ने इंटर कहाँ से किया था? तो उन्होंने इंटर कहाँ से किया था ये बताना है हमें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से किया था। किस कहाँ से किया था? मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से अज्ञेय जी ने इंटर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, फल आहार करने वाला, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? जो फल का आहार करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग फलाहारी कहते हैं। क्या कहते हैं? फलाहारी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग का वो है, शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप्तक में आने शुरू हुई? तो किस में आने शुरू हुई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दूसरा सप्तक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इसका दूसरा सप्तक यानी कि बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, सूरदास के काव्य की भाषा कौन सी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा। आपको ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये जरूर क्वेश्चन आएगा, तो ठीक है, आपको अच्छे से इसको याद करके रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ऐसी काली जबान ना बोल, यह वाक्य कौन कहता है? तो ये ऐसी काली जबान ना बोल यह वाक्य किसने कहा है? तो ये जो किसने कहा है? तो यह बिस्नी ने कहा है। किसने कहा है? बिस्नी ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है और किसको कहती है? तो मुन्नी को कहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, निम्न में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की है? तो कौन सी ऐसी जो रचना है जयशंकर प्रसाद की है ये बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जब भी पूछेगा तो आपको लहर बताना है। क्या बताना है? लहर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, जन जन का कौन सा अलंकार है? जो जन जन है वो कौन सा अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार है ये बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें हमें बताना है कि अलंकार कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो पुनरुक्ति, इसका राइट आंसर यानी कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है पद्मावत किनकी कृति है। जब भी पूछेगा कि पद्मावत किनकी कृति, तो आपको क्या बताना है, मलिक मोहम्मद जायसी। यहाँ पे इनका आधा नाम लिखा हुआ है जायसी, सिर्फ आप लोग इनके जायसी से भी बता सकते हैं। तो इसका राइट आंसर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोग का? तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का तुलसीदास के पिताजी का नाम था। तो तुलसीदास के पिताजी का क्या नाम था? तो उनके पिताजी का नाम था आत्माराम दुबे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का सीता वनवास किनकी रचना है? तो किनकी रचना हो जाएगी? तो यह बालकृष्ण भट्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का यहाँ पे फिर से रिपीट हो गया। तो सीता वनवास क्या है, यहाँ पे क्या है पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा नाटक, इसका राइट आंसर यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, स्पर्श व्यंजन वर्णों की संख्या होती है तो कितनी होती है? तो इसका जब राइट आंसर पूछेगा तो आपको क्या बताना है कि पच्चीस होती है। कितनी होती है? ट्वेंटी फाइव होती है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का देख लेते हैं। तो यहाँ पे आंसू शब्द है, तो आंसू शब्द जो है वो कौन सा शब्द है ये पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आपको बताना है तद्भव, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन पे, ठीक है। थोड़ा सा फोर्टी फाइव क्वेश्चन हम लोग का है, राम आम खाता है, मैं राम है, जो राम है यह कौन सा शब्द है ये बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा कर्ता पद हो जाएगा। कौन सा पद हो जाएगा? कर्ता पद, इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि राम ही जो है खा रहा है तो वही कर्म कर रहा है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का क्वेश्चन जो है वो है कछुआ धर्म किन की रचना है? तो कछुआ धर्म किन की रचना है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुलेरी जी की है। किसकी है? चंद्रधर्मस गुलेरी की। इसका राइट आंसर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बहुत बड़ा है, यहाँ पे हिंदी कहानी के विकास में मील का पत्थर किस कहानी को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उसने कहा था, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हम लोग का, किसने उसने कहा था पर फिल्म बनाई थी, तो किसने बनाई थी? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विमल राय ने बनाई थी। किसने बनाई थी? विमल राय ने बनाई थी। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का सोहरा है, जो सोहरा है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक प्रकार की गाली है। क्या है? सोहरा जो है एक प्रकार की गाली है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोग का क्वेश्चन जो है वो है बचपन में किनका नाम बाउल था? तो किनका नाम बाउल था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी यानी कि जयप्रकाश नारायण जी का नाम जो है बाउल था। क्या था? बाउल था। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो आज का जो क्वेश्चन था वो यहीं तक का था। आपको ये क्लास कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलते हैं आप लोग से।